Hello dear student of class fifth. बच्चों, आज हम हिंदी फर्स्ट में पाठ चार, नरेंद्र के जीवन से नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। तो बच्चों, इसमें मैं बता देना चाहती हूँ, इसमें नरेंद्र जो नाम आया है वो आपके स्वामी विवेकानंद का के लिए आया है। उनके बचपन का भी नाम नरेंद्र दत्त था। तो चलिए अब इस पाठ को हम प्रारंभ करते हैं। किसी देश के नौजवान ही उस देश के भविष्य को बनाने वाले होते हैं। इसलिए देश की उन्नति चाहने वाले लोगों को देश के नौजवानों को सदैव उत्साहित करते रहना चाहिए। दुनिया को विकास का यह मंत्र देने वाले महापुरुष थे स्वामी विवेकानंद। इनके बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। आइए इस पाठ में हम उन्हीं के जीवन के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। एक बार स्वामी विवेकानंद अमेरिका में भ्रमण कर रहे थे। भ्रमण का अर्थ है बच्चों घूम रहे थे। अचानक एक जगह से गुजरते हुए उन्होंने पुल पर खड़े कुछ लड़कों को नदी में तैर रहे अंडे के छिलकों पर बंदूक से निशाना लगाते देखा। किसी भी लड़के का एक भी निशाना सही नहीं लग रहा था। उन्होंने एक लड़के से बंदूक ली और खुद निशाना लगाने लगे। उन्होंने पहला निशाना लगाया जो बिल्कुल सही लगा। फिर उन्होंने एक के बाद एक कुल बारह निशाने लगाए। ये निशाने भी बिल्कुल सटीक लगे। यह देखकर लड़के दंग रह गए। उन्होंने उनसे पूछा, स्वामी जी, आप ये कैसे कर लेते हैं? आपने सारे निशाने बिल्कुल सटीक लगा लिए। स्वामी विवेकानंद बोले, असंभव कुछ नहीं है। तुम जो भी कर रहे हो अपना पूरा दिमाग उसी एक काम में लगाओ। अगर तुम निशाना लगा रहे हो तो तुम्हारा पूरा ध्यान सिर्फ अपने लक्ष्य पर होना चाहिए, तब तुम कभी नहीं चूकोगे। यदि तुम अपना पाठ पढ़ रहे हो तो सिर्फ पाठ के बारे में सोचो। लड़कों को यह सीख देने वाले स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। ये बड़े मेधावी छात्र थे। मेधावी अर्थात बच्चों प्रतिभावान। नरेंद्र बचपन से ही बहुत होनहार थे। उनकी माता भुवनेश्वरी देवी कथा कहानियाँ सुनाकर नरेंद्र में उच्च संस्कार भरती रहती थी। उनके पिता विश्वनाथ दत्त कलकत्ता अर्थात बच्चों जो इस समय का कोलकाता है के उच्च न्यायालय में एक वकील थे। उच्च न्यायालय का बच्चों हम इसको इंग्लिश में कहते हैं हाई कोर्ट।
नरेंद्र को अपने पिता से कुशाग्र बुद्धि और माता से धार्मिक संस्कार विरासत में मिले थे। जब वे छः वर्ष के थे तो उन्हें पास के स्कूल में भर्ती करा दिया गया। उनके पिता उन्हें घर पर भी पढ़ाते थे। बाद में उन्हें पढ़ने के लिए कलकत्ता भेज दिया गया। दसवीं की परीक्षा में सारे स्कूल में अकेले नरेंद्र ही प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए। शरीर से स्वस्थ और सुंदर नरेंद्र कुश्ती और तैराकी आदि खेलों में प्रवीण थे। प्रवीण का मतलब होता है बच्चों तेज। संगीत में भी उन्हें बहुत प्रेम था। कहानी सुनाने में नरेंद्र का कोई जवाब न था। जब वे कहानी सुनाना शुरू करते, उनके सहपाठी सब कुछ भूलकर उनकी कहानी सुनने लगते थे। एक दिन नरेंद्र अपने मित्रों को कहानी सुना रहे थे। वे कहानी सुनाने एवं सुनने में इतने मग्न थे कि शिक्षक कब आकर पाठ पढ़ाने लगे, उन्हें पता ही न चला। कक्षा में बोलने की आवाज़ सुनकर शिक्षक ने पूछा, वहाँ बातें कौन कर रहा है? सभी छात्रों ने नरेंद्र और उनके मित्रों की ओर इशारा कर दिया। शिक्षक ने क्रोधित होकर एक एक से पाठ से संबंधित प्रश्न पूछने आरंभ किए। अपनी पहले से की गई तैयारी के कारण नरेंद्र को छोड़कर अन्य कोई छात्र प्रश्नों के उत्तर न दे सका। शिक्षक को विश्वास हो गया कि नरेंद्र पाठ पर ध्यान दे रहा था और दूसरे छात्र बातचीत में मग्न थे। उन्होंने नरेंद्र को छोड़कर सभी को बेंच पर खड़ा होने का दंड दिया, लेकिन तभी नरेंद्र स्वयं बेंच पर खड़े हो गए। शिक्षक ने कहा, नरेंद्र, तुम बैठ जाओ, तुम्हें बेंच पर खड़े होने की कोई ज़रूरत नहीं है। नरेंद्र ने विनम्रता पूर्वक कहा, सर, मैं ही तो कहानी सुना रहा था। नरेंद्र शिक्षक नरेंद्र की सच्चाई के प्रति निष्ठा देखकर चकित रह गए। सच्चाई के प्रति निष्ठा बच्चों, इसके लिए एक शब्द होगा सत्यनिष्ठ, और सभी को क्षमा कर दिया। नरेंद्र को किताबें पढ़ने का बहुत शौक था। वे जिस बात को एक बार सुन या पढ़ लेते उसे कभी नहीं भूलते थे। वे प्रतिदिन पुस्तकालय से एक पुस्तक लाया करते, अगले दिन उसे लौटा देते और दूसरी पुस्तक ले आते। पुस्तकालय के अधिकारी को बहुत आश्चर्य होता। वे सोचते, यह लड़का एक दिन में पूरी पुस्तक पढ़ता भी है या पढ़ने का ढोंग करता है। एक दिन उन्होंने नरेंद्र से पूछ ही लिया, तुम पुस्तक पढ़ते भी हो या वैसे ही बिना पढ़े लौटा देते हो?
नरेंद्र ने कहा, मैंने आपके यहाँ से ली गई सभी पुस्तकों को अच्छी तरह पढ़ा है। आप चाहें तो किसी भी पुस्तक से प्रश्न पूछ सकते हैं। अधिकारी ने नरेंद्र की लौटाई किताब उठाई और एक पृष्ठ खोलकर प्रश्न पूछना शुरू किया। प्रश्न, पृष्ठ का अर्थ होता है बच्चों पेज। नरेंद्र ने सभी प्रश्नों के सही सही उत्तर दिए। अधिकारी के मुँह से निकला, ऐसा कैसे हो सकता है? नरेंद्र बोला, इसके लिए सिर्फ़ अभ्यास और एकाग्रता की आवश्यकता होती है। मन लगाकर पढ़ने से यह सब संभव है। ऐसी प्रखर बुद्धि के स्वामी थे नरेंद्र। बड़े होकर 24 वर्ष की आयु में नरेंद्र नाथ ने संन्यास ले लिया और वे धा, धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करने लगे। उन्हें अपने देश और देशवासियों से बहुत प्यार था। उन्होंने हमेशा देश को संगठित संगठित यानी बच्चों एक रखा और शक्तिशाली बनाने का संदेश दिया। उन्होंने तीस वर्ष की आयु में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित विश्व धर्म संसद में शून्य पर बोलते हुए, शून्य बेटा जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं ज़ीरो, बोलते हुए भारतीय संस्कृति का लोहा संपूर्ण विश्व में मनवाया। उन्होंने सदैव अपने देश से अज्ञानता और अंधविश्वास को दूर हटाने का प्रयत्न किया। शिकागो से लौटकर अपने देशवासियों, विशेष रूप से युवाओं को जगाने के लिए सिंह गर्जना करते हुए, सिंह यानी बच्चों जोश से भरा हुआ, भरे हुई आवाज़ में वे सबसे कहते, देखो जैसे लिखा है वो सिंह की तरह जैसे सिंह दहाड़ता है उसी तरह वो ओझ भरी यानी उत्साह भरी आवाज़ में युवाओं को जगाने के लिए सिंह गर्जना करते हुए उन्होंने कहा, उठो जागो और उठो जागो, आगे बढ़ो और अपना लक्ष्य प्राप्त किए बिना रुको नहीं। तो बच्चों इस पाठ में हमने यही जाना नरेंद्र आपके स्वामी विवेकानंद के जीवन से कि हमें जो भी काम करना चाहिए एकाग्र मन से करना चाहिए। अगर कोई काम हम एकाग्र मन से करेंगे तो उसमें हमें सफलता ज़रूर मिलेगी। देखिए यहाँ पर कुछ विचार भी दिए गए हैं, जिसमें पहले विचार हैं शेक्सपियर के। सबसे मुख्य बात यह है कि अपने लक्ष्य के के साथ सच्चे बनो। और दूसरा है अज्ञात। अज्ञात यानी बेटा जिसका नाम नहीं पता है हमें यहाँ पर। मन में एकाग्र शक्ति प्राप्त करने वाले मनुष्य संसार में किसी समय असफल नहीं होते। तो बच्चों इसी के साथ यह पाठ समाप्त होता है।